Hello guys, welcome to my channel. मैं हूं Aniket Aggarwal and it's study time. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं what is the effect of sub sale or pledge by a buyer on unpaid seller right. यानी कि अगर किसी बायर ने जिसने अभी तक पैसे नहीं दिए हैं सेलर को, वो आगे उस सामान को या तो बेच देता है या गिरवी रख देता है, तो उसका क्या असर पड़ता है उस अनपेड सेलर के राइट्स के ऊपर। Section number fifty three of sale of goods act में ये हमें दिया हुआ है। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए वीडियोस को और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। तो टॉपिक स्टार्ट करेंगे और सबसे पहले देखेंगे कि जनरल रूल क्या है। तो तिरेपन सेक्शन का जनरल रूल ये है कि किसी भी तरह का राइट, जो आपका राइट ऑफ लियन हो या right of stoppage in transit हो, वो इफेक्ट नहीं होता, चाहे जो बायर है वो आगे उस सामान को बेच दे या फिर उस सामान को आगे गिरवी रख दे। एग्जाम्पल से समझेंगे इसको। ए ने अपना कुछ सामान बी को बेचा, ए ने अपना कुछ सामान बी को बेचा and handed over to railways. तो ए ने रेलवेज के थ्रू सामान को बी के पास पहुंचाया। बी के पास अभी सामान पहुंचा भी नहीं था, यानी कि इन ट्रांजिट था सामान, और बी ने आगे उस सामान को सी को बेच दिया फॉर कंसिडरेशन, यानी कि पैसों के बदले उसने सी को बेच दिया। अब क्या ए का जो right of stoppage in transit है, और उसके बाद बी हो गया दिवालिया, इंसॉल्वेंट। अब जैसे ये इंसॉल्वेंट हुआ, हमारे सारे इंग्रेडिएंट्स पूरे हो गए और ए जो है, क्योंकि अभी गुड्स भी ट्रांजिट में है, ट्रांजिट अभी एंड नहीं हुआ, अभी इंसॉल्वेंट हो गया, तो ए के पास राइट आ गया कि वो स्टॉप कर सके इन गुड्स को ट्रांजिट में ही। अब क्या ए इस सामान की एक्सरसाइज, इस राइट को एक्सरसाइज कर सकता है, क्योंकि असल में तो अब नया ओनर सी बन चुका है। तो जी हाँ, बिल्कुल एक्सरसाइज कर सकता है। सेक्शन नंबर तिरेपन हमें बताता है कि ऐसी सिचुएशंस के अंदर जो ए है, यानी कि जो सेलर है, उसका राइट कहीं पे भी मारा नहीं जाएगा, वो अपना right of stoppage in transit इस्तेमाल कर सकता है। अब आ जाते हैं सेकंड रूल पे। तो सेकंड रूल कहता है कि अगर सेलर किसी तरीके से एसेंट दे देता है तो उस केस में उसका राइट टू लियन या right to stoppage in transit जो है वो खत्म हो सकता है। इसको एग्जाम्पल से समझेंगे, केस लॉ आपको याद रखना जरूरी नहीं है। Mount D F limited versus J J corporation. तो इस केस में क्या हुआ कि ए ने ये एग्री कर लिया बी को सामान बेचते हुए कि वो सामान आगे बेचेगा सी को, और जब सी से रियलाइज हो जाएंगे पैसे उसके बाद वो ए को देगा। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे सब बायर की बात ऑलरेडी आ गई, यानी कि आगे बेचने की बात ऑलरेडी आ गई, जिसको सेलर ने एक्सेप्ट कर लिया। अब बी ने आगे सी को बेच दिया सामान, सी ने अब बी को पैसे भी दे दिए, लेकिन फिर भी किसी कारणवश बी पैसे नहीं दे रहा, और जो पोजेशन ऑफ गुड्स है वो अभी आपके सेलर के पास ही है, यानी कि ए के पास ही है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि राइट ऑफ लियन के सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो पूरे हो जाते हैं। तो अब क्वेश्चन ये आया कि क्या ए अब राइट ऑफ लियन एक्सरसाइज कर सकता है? तो जी हाँ, बिल्कुल एक्सरसाइज कर सकता है पुराने एग्जाम्पल के हिसाब से, लेकिन नए एग्जाम्पल के हिसाब से इसने क्या कर दिया, एसेंट दे दिया, क्योंकि ये मान गया था कि ठीक है तुम आगे बेच लेना सामान को, उसके बाद मुझे सेल प्रोसीड्स में से पैसे दे देना। तो इससे हमें क्या पता चलता है कि वो एक्सेंट दे चुका है, और जब आप एसेंट दे देते हो तो आपका जो राइट ऑफ स्टॉपेज है या राइट ऑफ लियन है वो डिफीट हो जाता है। तो इसलिए कोर्ट ने कहा कि आपको एज अ सेलर यहाँ पे राइट ऑफ लियन का रिलीफ नहीं मिलेगा। नेक्स्ट उसके बाद आ जाता है थर्ड पॉइंट। थर्ड है when a document of title of goods has been transferred to the buyer and the buyer transfers the document to a sub buyer who has bought the goods in good faith for a value that is price and this transfer is by way of sale, right of lien or stoppage in transit is defeated. अब A ने जो सामान भेजा B को, ठीक है, वो भेजा किसी डॉक्यूमेंट टू टाइटल से, तो सपोज करो अगेन रेलवे रिसिप्ट ले लेते हैं, रेलवे रिसिप्ट से <clears throat> मतलब ओनरशिप चेंज होने के लिए कोई फॉर्मेलिटी करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और जो बायर है उसने आगे इसी तरीके से इसी रिसिप्ट से इसको आगे सी को बेच दिया। सी को कुछ भी नहीं पता कि इसके पास अभी तक सामान नहीं आया या इसने आगे पेमेंट नहीं, कुछ भी नहीं पता। सी जो है एक बोनाफाइडी इनोसेंट परचेजर है। इस केस के अंदर जो राइट ऑफ लियन है या राइट ऑफ स्टॉपेज है इन ट्रांजिट है वो डिफीट हो जाएगा। अब नेक्स्ट आ जाता है हमारा फोर्थ रूल, जो लास्ट रूल है। इसके अंदर जो हमारा सेलर है एस, उसने बी को सामान बेचा बायर को, ठीक है। इसने अगेन सेम चीज जैसे पिछले एग्जांपल में था, रेलवे रिसिप्ट, कोई भी डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल से सामान भेजा, ट्रांसफर कर रहा है बेसिकली वो टाइटल को। उसके बाद वो सामान जो है आगे उसने सी को बेच दिया, सिमिलरली डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल से भेजा, तो अब सी कौन बन गया, सी बन गया नया ओनर ऑफ the goods. लेकिन अब यहाँ पे पिछले एग्जाम्पल में बेच रहा था, यहाँ पे क्या कर रहा है, वो गिरवी रख रहा है, यहाँ पे वो प्लेजिंग कर रहा है, ठीक है। गुड्स are pledged, क्योंकि हमसे क्वेश्चन में पूछा था ना pledge और सेल दोनों चीजें, तो अब ये pledge वाला केस हो गया। तो यहाँ पे सामान pledge किया जा रहा है, गिरवी रखा जा रहा है। अब इस केस के अंदर जो सेलर है उसके जो राइट्स हैं वो इफेक्ट होंगे पर खत्म नहीं होंगे। इफेक्ट किस तरह से होंगे कि प्लेजी के राइट्स जो हैं, यानी कि लोन देने वाले के जो राइट्स हैं वो ज्यादा ऊपर रहेंगे एज कंपेयर टू सेलर। हालांकि जो सेलर है वो ये कह सकता है प्लेजी को जिसने लोन दिया है कि तुम अपना लोन किसी और तरीके से उससे निकलवा सकते हो तो निकलवा लो, मेरा सामान छोड़ दो। तो ये बात वो रिक्वेस्ट कर सकता है सिर्फ। क्लियर है? I hope आपको कुछ सीखने को मिला होगा। Thank you for watching.